सीबीएसई के रेगुलर प्राइवेट इंप्रूवमेंट और कंपार्टमेंट एग्जाम के बच्चों के लिए इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूं। सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि सीबीएसई के प्राइवेट इंप्रूवमेंट और कंपार्टमेंट एग्जाम के फॉर्म भरे जा रहे थे, एडिशनल सब्जेक्ट वाले भी अपना फॉर्म भर रहे थे। डेट ख़त्म हो गई है, लेकिन एक हफ्ते तक की डेट बची हुई है। अगर आपको लेट फीस दे करके फॉर्म भरना है तो दो हज़ार रुपये लेट फीस लगेगी। उन्नीस अक्टूबर तक आप अपना फॉर्म फिल कर पाओगे। सीबीएसई की वेबसाइट पर पूरी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। हमसे भी अगर आप फॉर्म फिल करवाना चाहते हो तो व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हो। वीडियो डिस्क्रिप्शन में इसका पूरा लिंक दिया हुआ है। अब हम बात करते हैं कि अगर आपने फॉर्म फिल कर लिया है और आप रेगुलर स्टूडेंट हैं या प्राइवेट इंप्रूवमेंट कंपार्टमेंट कैसे भी स्टूडेंट हैं, तो आपको बोर्ड एग्ज़ाम की तैयारी कैसे करनी है, इस बार का पेपर कैसा आएगा, इस बार क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं बोर्ड एग्ज़ाम में, और हम लोग अपने बच्चों को किस तरीके से प्रिपेयर करवा रहे हैं अपने बोर्ड एग्ज़ाम के लिए, ताकि वो बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कर सकें। तो तीन इंपॉर्टेंट अपडेट्स मैं आपको देने वाला हूं और ये तीनों बड़े काम की हैं। आप इससे पहले कि इस वीडियो को आगे देखें, फटाक से शेयर कर दीजिए इसको और लाइक कर दीजिए, लाइक का बटन दबा दीजिए, क्योंकि जितना आप लाइक करोगे उतने और लोगों तक ये वीडियो पहुंचाया जाएगा यूट्यूब के द्वारा। तो बच्चों, सबसे पहले तो मैं उमानाथ पांडे स्वागत कर लूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel government exams Adda में। मैं आपको बता दूं, सीबीएसई एफिलिएटेड स्कूल में बायोलॉजी लेक्चरर हूं और आप लोगों को पिछले छः सालों से गाइडेंस प्रोवाइड कर रहा हूं यूट्यूब पर। बोर्ड एग्जाम में इस बार तीन इंपॉर्टेंट चेंजेस हुए हैं जिसके बारे में आपको सबको पता होना चाहिए। पहला इंपॉर्टेंट चेंज तो बच्चों ये हुआ है कि आप लोगों के लिए जो स्किल बेस्ड क्वेश्चंस हैं, जो high order thinking skill questions होते हैं, जिसको आप एच ओ टी एस कहते हो, वो क्वेश्चंस इस बार ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। आपको अगर अच्छे मार्क्स अचीव करने हैं तो इस पर सीबीएसई का फोकस ज़्यादा है। सीबीएसई के सैंपल पेपर में जाकर के आप इसको देख सकते हो। अब जिन बच्चों ने गहराई से पढ़ाई नहीं की होगी उनके लिए प्रॉब्लम इस साल होने वाली है। हालांकि हर साल क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन इस साल सीबीएसई का फोकस कुछ ज़्यादा ही है और ऐसा सीबीएसई का सैंपल क्वेश्चन पेपर देख करके ही पता लग रहा है, चाहे class 10th का हो या class 12 का हो, और हर एक सब्जेक्ट में लगभग लगभग यही कहानी है। दूसरा बच्चों, जो इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों के लिए है कि इस साल जो एग्जाम्स हैं वो थोड़े अर्ली शुरू होंगे, जल्दी शुरू हो जाएंगे। जनवरी में सारे प्रैक्टिकल्स ख़त्म, 15 फरवरी से पहले हर हाल में ख़त्म हो जाएंगे और 15 फरवरी से आप लोगों का एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा, क्योंकि उधर थोड़ा सा आगे चल करके लोकसभा के चुनाव भी होने हैं, तो ज़्यादा गैप इस साल आपको नहीं मिलने वाला है। साफ-साफ समझिएगा, जो पेपर के बीच में गैप होता था वो कम से कम मिलेगा, इसीलिए सबसे पहले ही आपको तैयारी कर लेनी है।
और तीसरा इंपॉर्टेंट अपडेट बच्चों कि अगर आप इस साल पास नहीं कर पाए ढंग से या आपके मार्क्स अच्छे नहीं आए तो अगले साल से आपके लिए हो सकता है प्रॉब्लम हो जाए, खास करके वे बच्चे जो कंपार्टमेंट इम्प्रूवमेंट या फिर प्राइवेट एग्ज़ाम का फॉर्म भर रहे हैं, क्योंकि अगले साल से ये सुनने में आ रहा है, हालांकि इसका कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है, लेकिन ऑफिशियल लोगों के द्वारा ही ये बातें कही जा रही हैं कि अगले साल से दो टर्म में आप लोगों के एग्ज़ाम्स करवाए जा सकते हैं। अभी धर्मेंद्र प्रधान जी का भी एक हमने न्यूज़ पढ़ा था जिसमें वो भी इस बात को कह रहे थे। अभी सब कुछ क्लियर नहीं है, लेकिन ये तो क्लियर है कि सीबीएसई इस पर गंभीरता से विचार कर रही है और मोस्ट प्रोबेबली इसको लागू कर देगी। तो इसमें फिर वही जैसा पिछले साल हुआ था सेवेंटी थर्टी का रेशियो, और उसमें बहुत सारे बच्चों का नुकसान हो गया, इतना नुकसान हुआ कि क्या ही बताएं। तो अगर सेवेंटी थर्टी का रेशियो वाला मैटर आएगा तो बच्चे पढ़ करके भी कम नंबर पाएंगे। बहरहाल क्या होगा वो तो आगे देखेंगे। तो ये तीन चेंजेस होने की संभावना है बोर्ड एग्जाम्स में। बच्चे पूछते हैं कि सर कैसा आता है क्वेश्चन पेपर, खास करके कंपार्टमेंट और प्राइवेट वाले बच्चे पूछते हैं कि क्या होगा, कैसे होगा, हमारा क्वेश्चन पेपर कैसे आएगा।
बच्चों, अभी तक जितने भी सैंपल पेपर्स को मैंने ध्यान से देखा और पढ़ा, उनमें मुझे सबसे बेहतरीन सैंपल पेपर लगा EDUCAZONE का। class 10th और ट्वेल्थ के सभी विषयों के लिए अवेलेबल EDUCAZONE के सैंपल पेपर्स आप अपने नियरेस्ट बुक स्टॉल और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर परचेज कर सकते हो। इसमें कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस और जो अदर क्वेश्चंस हैं वो उसी तरीके के दिए गए हैं जैसे सीबीएसई में पूछे जाते हैं। आपको रिवीजन नोट्स भी मिल जाएंगे और माइंड मैप्स भी अवेलेबल है। इसके क्वेश्चंस की जो STANDARD है बच्चों इतना अच्छा है कि आप एक बार देखेंगे तो आपको लगेगा कि इनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जाम्स में आ सकते हैं। तो मेरी सलाह यही है कि अच्छे मार्क्स सिक्योर करने के लिए EDUCAZONE के सैंपल पेपर्स अभी खरीद लो, ऑनलाइन या ऑफ।
तो देखो बच्चों, क्वेश्चन पेपर जैसे भी आएगा, आप अगर तैयार हो तो आपको कठिन नहीं लगेगा। और ख़ास करके अगर आप हमारे ऑनलाइन गाइडेंस प्रोग्राम से जुड़े हुए हो तो बिल्कुल भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि वहाँ हम आपको सब कुछ प्रोवाइड कर रहे हैं और बढ़िया से प्रिपरेशन करवा देंगे। अब देखो, बोर्ड एग्ज़ाम का पेपर तो हमेशा से टफ आया ही आया है, खास करके maths, physics, chemistry, biology, accountancy, ये जो सब्जेक्ट्स हैं ना, ये टफ ही आते हैं। इसके अलावा भी कुछ सब्जेक्ट, सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जो टफ आते हैं, लेकिन ये क्वेश्चन पेपर्स MATHEMATICS का हो, चाहे class 10th का हो या ट्वेल्थ का हो, class 10th में SCIENCE टफ आता है, तो बच्चों ये टफ आते हैं और STANDARD कभी सीबीएसई अपना गिरा करके पेपर नहीं बनाती। इस साल का भी सैंपल पेपर देख करके ऐसा ही लग रहा है कि काफ़ी STANDARD क्वेश्चन पेपर बनेगा। जैसा पेपर, अ, compartment exam का आता है उससे तो बहुत टफ पेपर ये आता है, तो तैयारी आपको ढंग से करनी है। बस एक सुकून भरी बात ये है कि 20% क्वेश्चंस जो हैं, 20 मार्क्स के क्वेश्चंस न लगभग लगभग ऑब्जेक्टिव टाइप के या एक नंबर के आ रहे हैं लगभग लगभग ज़्यादातर सब्जेक्ट में। तो इससे स्कोरिंग बढ़िया हो जाएगा क्योंकि इसमें नंबर कटते नहीं हैं ज़्यादा। तो अगर आपका प्रिपरेशन ठीक ठाक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह आपको पता है, आपके पास नोट्स ठीक ठाक है, तो आप बढ़िया स्कोर कर ले जाओगे। एक और बात बच्चे कहते हैं कि सर इसमें कितने बच्चे पास होते हैं, खास करके प्राइवेट और कंपार्टमेंट वाले बच्चे पूछते हैं। तो बच्चों देखो, अब जिस तरीके से आप लोगों की पढ़ाई चल रही है, आप अपने आप से ही पूछ सकते हो। इस पर मैं एक सीरीज़ पूरी लेकर के आने वाला हूँ वीडियोस की, जिसमें स्टेप बाय स्टेप मैं आपको गाइड करूँगा। लेकिन ज़्यादातर बच्चे सीरियसली पढ़ते नहीं हैं। एक तो उनके पास ढंग का नोट्स नहीं होता, ढंग के टीचर्स उनको गाइड नहीं कर रहे होते। भाई आप स्कूल में ही नहीं जा रहे हो तो कौन गाइडेंस देगा? और वो कटे हुए होते हैं अपने जो उनकी ट्रेनिंग होनी चाहिए, जिस तरीके से प्रिपरेशन होना चाहिए, क्योंकि एग्ज़ाम को पास करने के लिए और नंबर लाने के लिए खाली पढ़ना ज़रूरी नहीं है। जैसे किसी सामान को बेचने के लिए उसकी पैकिंग ज़रूरी है, ऐसे ही आपको अपने आंसर से अच्छे नंबर लाने के लिए आंसर राइटिंग स्किल आना चाहिए। सही लिखने के बावजूद कई बच्चों को नंबर ढंग से नहीं मिलता है। तो अगर आप लिखना सीख गए कि किस तरीके से आंसर लिखना है, कौन से क्वेश्चंस को पहले अटेम्प्ट करना है, किसको बाद में अटेम्प्ट करना है, तो आप बढ़िया इंप्रेशन जता पाओगे, जना पाओगे अपने एग्जामिनर पर, और आपको कुछ नंबर एक्स्ट्रा ज़रूर मिलेंगे इसके। तो एक तो ये स्ट्रेटजी होती है। कई सारे बच्चों को ये नहीं पता होता है कि हम क्या पढ़ के जाएं, और वो हमेशा वो पढ़ते रहते हैं जो उनके लिए टफ होता है। तो बच्चों अगर आपको कोई ढंग से गाइड करने वाला मिल जाए तो आपको बताएगा कि क्या पढ़ के जाओ। सब कुछ पढ़ना ज़रूरी नहीं है। 33% मार्क्स ही तो चाहिए ना पास होने के लिए, तो उसके लिए 100% कहाँ पढ़ना है। अब बच्चे क्या होता है, बच्चे डरे हुए होते हैं, परेशान रहते हैं, जो नहीं आता उसी में फंसे रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं class 12th के बच्चों की बात करूँ अगर MATHEMATICS सब्जेक्ट में, तो वो फंसे रहते हैं कैलकुलस में, कैलकुलस नहीं आ रहा है, अब बेचारे डिसअपॉइंटेड होते हैं, होपलेस होते हैं। लेकिन सोचो आपको 36 मार्क्स या 37 मार्क्स का कैलकुलस लगभग लगभग आना है या 35 प्लस का आना है, बाकी का तो बचा हुआ है तुम्हारा यार, तुम उसमें भी तो अच्छा स्कोर कर सकते हो। लेकिन बच्चों को यही नहीं पता है शुरुआत कहाँ से करनी है। बच्चे अपना आधा से ज़्यादा समय तो इसी में बर्बाद कर देते, क्या नहीं पढ़ना है। अगर तुम्हें पास होना है तो क्या पढ़ना है, इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि क्या नहीं पढ़ना है। हम्म, अगर आप ये सीख गए तो निश्चित रूप से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है और आप अपना एग्ज़ाम बढ़िया से क्लियर कर ले जाओगे। एक और बात मैं आपको बता दूं बच्चों कि आपके पास मटेरियल्स होना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि क्या लिख के आ रहे हो वही तो लिख के आओगे जो पढ़ के जाओगे। तो आपके पास स्टडी मटेरियल ढंग का होना चाहिए, अगर नहीं है तो आप प्रॉब्लम में आने वाले हो। चाहे आपके नोट्स हो, अपने फ्रेंड्स का नोट्स ले नोट्स ले लो, आप कहीं से अरेंज कर लो, कोई नहीं दे रहा है तो आप हमसे भी मिल सकते हो, संपर्क कर सकते हो। ऑनलाइन गाइडेंस प्रोग्राम में हम आपको सब कुछ नोट्स तो बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कर देंगे, उसका एक पैसा आपसे नहीं लेंगे। तो ये सारी चीज़ें हमारे साथ में आपको मिलेंगी।
अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही हो तैयारी में तो हमारे साथ जुड़ जाओ, नहीं भी हो रही तब भी जुड़ जाओ। इंपॉर्टेंट अपडेट्स हम आपको टेलीग्राम पर और व्हाट्सएप पर प्रोवाइड करेंगे। हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि थ्रू आउट द जर्नी हम आपके साथ रहें और जो जो छोटे-छोटे चेंजेस हमको स्कूल से अपने पता चलेंगे तो वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा बच्चों। So wish you all the best for your future. Thank you for watching this video.